Good morning to all of you, I am Sandeep, welcome to my channel Sandeep study centre. जैसा कि आपको पता है, हम geography पे वन बाय वन चर्चा करते आ रहे हैं। आपको ज्ञात हो पिछली क्लास जो सिक्स था वो दो भागों में डिवाइडेड था, इसको आपको देखना है। एक रहेगा आपका पार्ट वन के नाम से था, एक पार्ट टू के नाम से था। ये वन था और ये टू था, इसमें कंफ्यूज नहीं होंगे। एक ही क्लास के नाम से वीडियो गया है, लेकिन दोनों में पार्ट के हिसाब से लिखा हुआ है। जो कि आपका था धरातली संरचना को लेके था, जो कि बहुत आपको हेल्प करेगी। इससे पहले उसको आपको देखना ही पड़ेगा, क्योंकि उसके बिना जो है इसको समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, या फिर इस यहाँ भी उसका जिक्र होगा, लेकिन वो सिर्फ जितने भी संरचना है उन पे हमने बात करी है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आ, उसको नहीं देखे तो यहाँ से भी आपका काम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ भी उसका उल्लेख मैं करूँगा। ऐसा नहीं है कि पढ़ा दिया हूँ तो उसको यहाँ पे छोड़ूंगा, मैं बताने की यथासंभव कोशिश करूँगा और बहुत सारी चीज़ों के यहाँ पे नोट करने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल आदत के अनुसार पेन कॉपी उठाइए और तैयार हो जाइए। तो आज मैं आपको प्राकृतिक विभाजन के बारे में आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूँ, जो वन बाय वन करके आप देखेंगे। सबसे पहले तो प्राकृतिक विभाजन ये जो टॉपिक है, इसका तात्पर्य क्या है, प्राकृतिक विभाजन से हम समझते क्या हैं। तो सबसे पहले देखेंगे प्राकृतिक विभाजन के इससे मतलब जो है, इससे तात्पर्य जो है आप देख सकते हो उच्चावच, ठीक है, उच्चावच हो गया, उच्चावच संरचना, परफेक्ट, उच्चावच संरचना हो गया, आपके वनस्पति हो गई, ठीक है, मिट्टी, और फिर जलवायु, मतलब उस क्षेत्र के। It means प्राकृतिक विभाजन, ठीक है, इससे तात्पर्य उस क्षेत्र के अंतर्गत उच्चावच संरचना, वनस्पति, मिट्टी, जलवायु, ठीक है, इनको निर्धारित करती है, इनके विभाजन से है। क्लियर है? तो ये चीज आपको समझना होगा कि प्राकृतिक विभाजन इन सब के विभाजन से है। पहली बात तो यही है। अब सवाल उठता है कि छत्तीसगढ़ जो है किन किन प्राकृतिक प्रदेशों में, किन किन प्राकृतिक विभाजन में बटा है। तो आपको ज्ञात होना चाहिए कि Chhattisgarh is divided into four physical division. इसको physical division बोलते हैं, आ, इसको जो है आपका फिजियोग्राफिक डिवीजन भी बोला जाता है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ जो है चार, इस प्रकार से चार भौतिक जो आपकी विभाजन में बटा हुआ है, परफेक्ट है। तो मैंने अभी कहा है आपको कि छत्तीसगढ़ जो है, ठीक, is divided into four physical division. पहला आपका रहेगा, मैं मैप में भी इसको अच्छे से बताऊंगा, उसकी टेंशन नहीं लेंगे। पहला चीज़ आपका रहेगा पूर्वी बघेलखंड का पठार, ठीक है, इसको आपने सुन के रखा होगा, सुना होगा और पढ़े भी होंगे बहुत लोग, ठीक है। बघेलखंड के पठार, पूर्वी बघेलखंड पठार, परफेक्ट है। eastern baghelkhand plateu सेकंड आपका रहेगा, ये आपका पहला है। दूसरा रहेगा आपका पाट प्रदेश, इसको जसपुर सामरी पाट प्रदेश भी बोला जाता है। कंफ्यूज नहीं होंगे, एक ही चीज है, ठीक है। तो जसपुर में इसलिए जसपुर नाम हो जाता है, सामरी में भी पाट, सामरी एक पाट ही है, इसलिए उसका नाम दोनों को दे दिया गया है, सामरी या फिर जसपुर, जसपुर सामरी पाट प्रदेश। तो ये बेसिकली पाट रीजन ही है, एक प्रकार पठार ही है, मैं बताऊंगा। तीसरा चीज यहाँ पे आपको देखना है छत्तीसगढ़ का मैदान, ठीक है, छत्तीसगढ़ का मैदान, इसके बारे में देखना है। चौथा चीज आपको देखना होगा दंडकारण्य के पठार, ठीक, दंडकारण्य पठार, ये आपने सुना है, मैं श्योर हूं, क्योंकि इसके बिना तो geography, ठीक है, अधूरा है ना बॉस। जैसा कि देख पा रहे हैं ये आपका छत्तीसगढ़ है। इसके अंतर्गत आपको करना होगा कि एक एक फिजिकल डिवीजन किस किस लोकेशन में स्थित है, ठीक है। इसके पहले भी मैं इसको बता चुका हूं, जो कि पहले वाला आपका क्लास है, जहां पे आप देख के आ, जाके देख सकते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे यहां से आपका पूर्वी बघेलखंड पठार कहां तक है, परफेक्ट है। तो मैप थोड़ा सा छोटा है, जगह भी अपने पास छोटा है, लेकिन समझाने का काम बड़ा ही रहेगा, आपको समझ बहुत अच्छे से आने वाली है। देखेंगे सबसे पहले ये रहेगा आपका पूर्वी बघेलखंड का पठार है, पाट प्रदेश यह है आपका, जो कि राज्य के आपका उत्तर और पूर्व दिशा में स्थित है, ठीक है। पाट प्रदेश मैं इसको मेंशन करूंगा, फिलहाल देखेंगे, पहले बांट लेते हैं हम लोग। तो ये रहेगा आपका यहाँ से, परफेक्ट है, ये रहेगा आपका छत्तीसगढ़ का मैदान है, ये दंडकारण्य पठार है। इन्हीं चार भागों में मैंने कहा है कि छत्तीसगढ़ इन्हीं चार प्राकृतिक विभाजनों में बटा हुआ है। तो पहला चीज देखेंगे पूर्वी बघेलखंड का पठार है, जो कि आपका इसे बोला जाएगा पूर्वी बघेलखंड का पठार। इसको पूर्वी बघेलखंड पठार इसलिए भी बोला जाता है क्योंकि ये मध्य प्रदेश में जो स्थित बघेलखंड पठार है उसका ही पूर्वी भाग है, ठीक है, जो कि छत्तीसगढ़ में है, इसलिए इसे पूर्वी बघेलखंड का पठार कहा जाता है। मैं आगे एक एक चीज बताऊंगा। तो पूर्वी बघेलखंड का पठार है ये, ठीक, इसको आप लिख लेंगे। दूसरी चीज मैंने कहा है, जैसे कि आपको पता है ये पाट, ठीक है, पाट प्रदेश है, इसके लिए एक नाम यूज किया जाता है जसपुर सामरी, ठीक है, जसपुर सामरी पाट प्रदेश, परफेक्ट है, यहां तक दिक्कत, ठीक है। तो ये आपका पाट प्रदेश है जो कि इस क्षेत्र में स्थित है। सिमिलरली छत्तीसगढ़ का मैदान आपका ये हो जाएगा, ठीक, ये आपका छत्तीसगढ़ का मैदान है, ठीक। अब बच जाता है आपका दंडकारण्य का पठार, परफेक्ट है, ये आपका हो जाएगा दंडकारण्य का पठार। ऐसे एक एक करके आपको देखना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसमें सवाल उठता है कि ये इसके क्षेत्रफल क्या होगा, इसके परसेंटेज क्या होगा, एक एक करके आपको देखना होता है। तो देखेंगे पूर्वी बघेलखंड के क्षेत्रफल के बारे में, ठीक है। तो इसका जो क्षेत्रफल है यही भी मेंशन कर देते हैं मैप में, ताकि आपको उसको इजीली याद करने में आसानी हो। ये मैप भी आप बनाएंगे, मैप बनाने का आदत डालें ताकि बहुत आपको समझने में आसानी हो जाए। तो इसका क्षेत्रफल देखेंगे, पूर्वी बघेलखंड का क्षेत्रफल है आपका इक्कीस आठ छः तीन, तो इक्कीस आठ सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर है ये, ठीक है। किलोमीटर ही नहीं है, ऑप्शन में किलोमीटर दे के भी आ सकता है, तो स्क्वायर किलोमीटर है, यानी कि इक्कीस आठ सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर, परफेक्ट है। अब इसके परसेंटेज में यदि देखें तो ये आसान है, देखेंगे, ठीक है, ये रहेगा आपका sixteen point one six percent, perfect है। ये इसके क्षेत्र जो आपका परसेंटेज में क्षेत्रफल है, तो इसका क्षेत्रफल ये है, और परसेंटेज में देखा जाए तो ये सोलह दशमलव एक छः परसेंट है। पाट प्रदेश की हम बात करें तो सिक्स टू जीरो एट, ठीक है, स्क्वायर किलोमीटर। इसको इजीली ट्रेस कर सकते हो, छः और दो आठ होता है, परफेक्ट है, छः और दो आठ होता है, तो बीच में जीरो लगा के ऐसा भी आप ट्रेस, जैसा भी आपको याद हो, क्योंकि याद करना अल्टीमेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट, परफेक्ट है। तो पाट प्रदेश देखेंगे छः दो जीरो आठ आपके स्क्वायर किलोमीटर में इसका जो क्षेत्रफल है, इसका परसेंटेज यदि हम देखें तो ये निकलता है आपका चार दशमलव पाँच नौ परसेंट। परफेक्ट है, जगह छोटा है, आवाज़ सुनकर लिखेंगे चार दशमलव पाँच नौ परसेंट। ये मैप जरूर बनाएंगे अपने कॉपी में ताकि इतने फैक्ट्स आपको याद हो जाएगा। छत्तीसगढ़ का मैदान देखते हैं तो ये रहेगा आपका अड़सठ जीरो, ठीक है, चौंसठ हो जाएगा स्क्वायर किलोमीटर। परफेक्ट है, अड़सठ जीरो चौंसठ स्क्वायर किलोमीटर। ये पूरा भी बोल सकता हूँ लेकिन आपको याद हो बोल के बोल रहा हूँ, अड़सठ जीरो चौंसठ स्क्वायर किलोमीटर। अब देखेंगे इसका परसेंट रहेगा आपका पचास दशमलव हो जाएगा तीन चार परसेंट। परफेक्ट है, तो ये परसेंटेज है। अब देखेंगे दंडकारण्य, यानी कि इसको प्राकृतिक ही विभाजन कर रहे हैं। आपको तो पता है किस किस आधार पर हो रहा है। यहाँ की मिट्टी निर्धारित करती है, यहाँ के जलवायु को निर्धारित कर रही है, यहाँ की वनस्पति को कर रही है, उच्चावच को कर रही है, संरचना, उच्चावच संरचना को यहाँ पे निर्धारित कर रही है, उस आधार पर बांटा गया है। परफेक्ट है। तो अब दंडकारण्य देखेंगे, जो कि दंडकारण्य कितने क्षेत्र में फैला हुआ है, तो ये रहेगा आपका तीन नौ जीरो, ठीक है, तीन नौ जीरो सिक्स जीरो। क्लियर है, स्क्वायर किलोमीटर, इसको भी लिख लेंगे आप स्क्वायर किलोमीटर। परफेक्ट। अब देखेंगे इसका परसेंटेज यदि हम बात करें तो ये रहेगा आपका अट्ठाईस दशमलव इक्यानवे या फिर नाइन वन परसेंट है, सॉरी अट्ठाईस दशमलव नौ एक परसेंट इसका जो है आपका परसेंटेज में विस्तार रहेगा। तो अब स्टार्ट करते हैं इसके एक एक प्राकृतिक विभाजन पे कि इसका कौन कौन से डायमेंशंस रहेंगे, किस किस डायमेंशंस पे हमें आ, बात करनी होगी और कौन कौन से इनके जो फैक्ट रहेगा जिन्हें हमें याद करना है और ये किस डायरेक्शन में है, किसका भाग है, ये सब जो है इसके टॉपिक्स के तौर पे रहेंगे, जो कि सब टॉपिक्स है। तो आपको पहला विभाजन है जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जो कि आपका रहेगा, ठीक है, पूर्वी बघेलखंड का पठार। अच्छा, एक चीज़ इसमें और बता दूं मैं, पहला, हालांकि छत्तीसगढ़ का मैदान जो कि पचास परसेंट आप देख पा रहे हो, ऐसा सीक्वेंस में क्षेत्रफल से बड़े से लेकर छोटे हम जाएं या फिर उसको बोल सकते हो आप घटते क्रम में जाएं, तो सबसे पहले छत्तीसगढ़ का मैदान ही है, ऐसा करके आप इसको जमा लोगे, ठीक है। तो देखेंगे पूर्वी बघेलखंड पठार सबसे पहले बात करते हैं, और इसमें आप एक चीज़ और देख पा रहे हैं, सबसे बड़ा प्राकृतिक प्रदेश कौन सा है, ठीक है, इसको प्राकृतिक प्रदेश भी बोला जाता है, अगर मैं वर्ड यूज़ नहीं कर रहा किया रहा हूँ तो, तो ये आपका छत्तीसगढ़ का मैदान सबसे बड़ा प्राकृतिक प्रदेश है, सबसे बड़ा फिजिकल डिवीज़न है, यानी कि प्राकृतिक विभाजन है, ठीक है, क्षेत्रफल के आधार पे देख रहे हो। और सबसे छोटा कौन सा हो जाएगा, पाट प्रदेश, लेकिन ये सबसे ऊंचा है, आगे मैं पढ़ा रहा हूँ। आप देखेंगे पूर्वी बघेलखंड के पठार के बारे में, इसके बारे में डिटेलिंग हम लोग देखने की कोशिश करते हैं, डिटेलिंग जो जानकारी है उसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो आपका रहेगा पूर्वी बघेलखंड का पठार, इसको सबसे पहले देखेंगे। जैसा कि मैंने कहा है, जो है आपको पूर्वी बघेलखंड का पठार जो है, ठीक है, ये मध्य प्रदेश स्थित बघेलखंड पठार का पूर्वी भाग है।
परफेक्ट है। तो दो तीन चीज़ आप देख लेंगे इसके इंट्रोडक्शन के तौर पे, जो कि आपको याद होना चाहिए। It is the part of, ठीक है, it is the part of Baghelkhand plateau of Madhya Pradesh. It means यह मध्य प्रदेश के, ठीक है, मध्य प्रदेश के बघेलखंड का पठार है ना, बघेलखंड जो आपको पठार है उसका हिस्सा है, बघेलखंड पठार का पूर्वी भाग है, ठीक है। It is the eastern part of Baghelkhand plateau of Madhya Pradesh. Perfect है। तो ये बघेलखंड प्लेटो का पूर्वी भाग है, इसको आप लिखेंगे। मेरे आवाज़ उनकी ज़्यादा लिखेंगे क्योंकि मेरा लिखने का काम थोड़ा सा कम होने वाला है, क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ों पे हमें टच करनी है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को समझना है। पहला लाइन तो ये हो गया, आप छत्तीसगढ़ के अंतर्गत पूर्वी बघेलखंड पठार की स्थिति देख के बता सकते हो कि छत्तीसगढ़ की किस दिशा में यहाँ स्थित है, कौन से भाग में यहाँ स्थित है। तो आप इसलिए इसको बता सकते हो कौन से भाग है ये, ठीक है। तो ये रहेगा आपका उत्तर और ये रहेगा आपका पश्चिम, तो ये हो जाएगा north west part of Chhattisgarh, ठीक है। इसको उत्तर भाग भी बोलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक जो है आपको नॉर्थ वेस्ट दिख रहा है, बट इसको उत्तरी ही लेते हैं, ठीक है। वेस्ट भी आ जाए तो आप थोड़ा उसको केयर कीजिएगा। इतने ऑप्शन है और फिर इनमें से पूछा जाए नॉर्थ वेस्ट ऐसा भी पूछ सकता है, तो यही होगा, उत्तर भी यही होगा, परफेक्ट है, क्योंकि उत्तरी भाग में है, थोड़ा सा वेस्ट पार्ट में भी है। तो इसको बोल सकते हो it is located to the north part of Chhattisgarh. It means यहाँ जो है छत्तीसगढ़ के, परफेक्ट है, छत्तीसगढ़ के उत्तरी हिस्से में स्थित है, ठीक है, उत्तरी हिस्से में स्थित है। एग्जैक्ट तो यही है, लेकिन वो घुमा सकता है, उसको थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस से देखना है कि क्या पूछ रहा है वो, परफेक्ट है। तो ये तो रहा इनिशियली दो बात। अब देखेंगे पूर्वी बघेलखंड के पठार में कि इसका विस्तार कहाँ कहाँ पे है, परफेक्ट है। तो ये दो चीज़ हो गई। पहला चीज़ हमने इसके भाग पे बात करी है, इसके आप छोटा छोटा एक टॉपिक भी बना सकते हो, भाग पे बात करी है, और दूसरी चीज़ इसके दिशा पे बात करी है, ठीक है, इसको भी आप देखते चलेंगे। तीसरा हमने कहा है कि इसका विस्तार कहाँ कहाँ पे रहेगा। It is expanded in three districts of Chhattisgarh. और कौन कौन से, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर हो जाएगा, मैं बता रहा हूँ इसका कौन कौन सा रहेगा। उसके बाद यहाँ का कुछ भाग भी आ जाता है। तो तीन जो डिस्ट्रिक्ट्स उसमें तो पूरा संपूर्णता है, यानी कि इंटायर एमसीबी, मैं कहना चाह रहा हूँ इंटायर एमसीबी मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर वाला हो जाएगा, मैं बताऊंगा। उसके बाद देखेंगे, इसके बाद इंटायर कोरिया भी आ जाता है, यानी कि संपूर्ण कोरिया हो जाएगा। उसके बाद इंटायर इवन सूरजपुर भी आ जाता है इसमें, परफेक्ट है। तो इन तीन जिलों में तो मुख्य रूप से संपूर्ण क्षेत्रों में फैला हुआ है। कौन कौन से, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर हो जाएगा, कोरिया वाला आपका क्षेत्र हो जाएगा, सूरजपुर वाला आपका क्षेत्र हो जाएगा। तो इसमें तो मेजरली है। अब देखेंगे कौन कौन से पार्ट्स पार्ट में जो है आपका यहाँ पे बलरामपुर है और सरगुजा है। तो आप देखेंगे मोस्ट पार्ट ऑफ बलरामपुर हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, मतलब आप लिख सकते हो बलरामपुर का अधिकांश भाग, ठीक, अधिकांश भाग किसका, बलरामपुर हो जाएगा, परफेक्ट है। उसके बाद हो जाएगा आपका अधिकांश भाग सरगुजा का, ठीक, सरगुजा का अधिकांश भाग हो जाएगा। ठीक है, तो it is expanded, it is expanded entire MCB, Korea and Surajpur, most part of Balrampur, most part of Surguja. अब सवाल उठता है कि इसमें कौन कौन से जो भाग छूट गए हैं। ठीक है, हमने कहा है ना कि अधिकांश भाग है, तो कौन कौन से भाग छूट गए हैं, अब कहाँ पे आएगा, ऐसी पता चल जा रहा है पाट प्रदेश में चल देगा। तो देखेंगे बलरामपुर के कौन कौन से हिस्से को छोड़ेंगे, तो बलरामपुर में देखेंगे सामरी, ठीक है, सामरी और कुसमी, इसको अच्छे से लिखेंगे। आ, मेरे मत, मेरा मतलब है कि आप अब आपके जो कॉपी है उसमें मेरी आवाज़ को सुन के अच्छे से लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे समझना आया तो। तो मैंने कहा है बलरामपुर के अधिकांश भाग में पूर्वी बघेलखंड का पठार विस्तृत है, लेकिन कुछ कुछ चीज़ को छोड़ के सामरी और कुसमी ये दोनों तहसील है बलरामपुर के, इन दोनों को छोड़ के, मतलब ये दो पूर्वी बघेलखंड पठार के अंतर्गत नहीं है। परफेक्ट, इसके अलावा लिखेंगे। उसके बाद सरगुजा में देखेंगे तो सरगुजा में आपका मेन पार्ट है और सीतापुर, ठीक है, मेरी आवाज़ सुन के लिखेंगे सीतापुर के अलावा। तो मोस्ट पार्ट ऑफ बलराम हम लोग बोल रहे हैं तो सामरी और कुसमी को छोड़ के है, और मोस्ट पार्ट ऑफ सरगुजा में इसका एक्सपेंशन बोल रहे हैं तो मैन पार्ट और सीतापुर, ठीक है, मैन पार्ट और सीतापुर ये दोनों को छोड़ के सरगुजा भी पूरा आ जाता है। तो पूरा मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर है और आपका पूरा पूरा तरीके से आपका कोरिया है और संपूर्ण सूरजपुर हो जाएगा। बलरामपुर का सभी भाग आ जाएगा सिवाय सामरी और कुसमी को छोड़ के, और सरगुजा का सभी भाग आ जाएंगे सिवाय मैनपाट और सीतापुर को छोड़ के। तो ये तो रहा पूर्वी बघेलखंड के पठार के बारे में इनिशियल चीज़ जो कि भाग पे हो गया। मैंने कहा बघेलखंड पठार का पूर्वी भाग है, इसलिए इसे पूर्वी बघेलखंड प्लेटू कहा जाता है। और बघेलखंड का पठार कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। उसका पूर्वी विस्तार छत्तीसगढ़ में हो गया है। छत्तीसगढ़ का उत्तरी क्षेत्र में यह स्थित है। आप जैसे कि देख पा रहे हैं छत्तीसगढ़ के उत्तर में है, लेकिन एक कंडीशन और बताएं उसको भी ध्यान रखेंगे। उसके बाद इसके विस्तार मैं जो बोल रहा हूँ, जो कि आपका एमसीबी, कोरिया, सूरजपुर, इस सभी में पूर्णतः है, लेकिन बलरामपुर के सामरी और कुसमी को छोड़ के है, और फिर आपका सरगुजा के मैन पार्ट और सीतापुर को छोड़ के संपूर्ण सरगुजा और फिर बलरामपुर भी इसमें आ जाता है। इसके आगे हम चलें तो क्षेत्रफल पे ही, फल पे ही बात होती है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसका क्षेत्रफल इक्कीस आठ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर है, इसको भी आप नोट कर लिए होंगे और फिर यहाँ भी आप कर सकते हो। और इसका जो परसेंटेज में है सोलह दशमलव एक छः परसेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पूर्वी बघेलखंड पठार के बारे में एक चीज़ बता दूं, आपको पता ही है, जिला तो आपको पता ही होगा मेरे ख्याल से। यहाँ से आपका लग जाता है कौन सा, ठीक है, यहाँ से आपका हो जाता है, इसको मिटाना पड़ेगा, एमसीबी लग जाएगा, फिर आपको कोरिया हो जाएगा, सूरजपुर हो जाएगा, परफेक्ट है, ये बलरामपुर हो जाए, आपका सरगुजा हो जाएगा, ये बलरामपुर हो जाएगा, ठीक है। तो आपका जो है पूर्वी बघेलखंड पठार ये सब में विस्तृत है, यहाँ तक क्लियर है, ठीक। अब देखेंगे आगे, इसके आगे अब आता है आपका धरातली स्वरूप, ठीक है। इसका मतलब ये है कि इसका जो हाइट है समुद्र तल से कितनी है, ठीक है। इसके आगे हम लोग लिखेंगे, यहाँ तक तो उम्मीद करता हूँ आपने नोट कर लिया होगा, परफेक्ट है। अब देखेंगे its height above the sea level, इसका एवरेज हाइट लेना है एक्चुअल में, ठीक है। इसका एवरेज ऊंचाई पे बात होगी अगला। एक एक करके मैं आपका सब टॉपिक्स बता रहा हूँ, इसको ध्यान देंगे तो इजीली आपको याद आ जाएगा, परफेक्ट। मेंस में सबको समराइज करके लिखना भी होता है। तो its its average height above the sea level, ये आपका समुद्र तल से ऊंचाई बोला जाता है, जो आपको देखना पड़ेगा 600 से 1000, ठीक है, 1000 मीटर, ठीक है, अप्रोक्सिल है, इतने बीच में इसका जो है एवरेज हाइट है, परफेक्ट है। तो अब देखेंगे इसके बारे में ढाल आपको देखना होगा कि ढाल इसका कौन सी तरफ है। आपको पता है इसका ढाल, इसमें जो अधिकांश नदियां हैं वो किससे कनेक्टेड है, सोनगंगा ड्रेनेज सिस्टम से कनेक्टेड है, परफेक्ट है। मतलब आप इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यही है कि इसका ढाल उत्तर की तरफ है, समझ रहे हो। तो इसका ढाल उत्तर की तरफ यही कारण है कि यहाँ की अधिकांश नदी जो बनास हो गया, आपका रिहंद हो गई, ये सब सोनगंगा ड्रेनेज सिस्टम का। लेकिन कुछ नदियाँ जैसे कि हसदेव है, वो महानदी, वो, वो जो है आपका महानदी ड्रेनेज सिस्टम का है। इससे इसके आगे मैं अपवाह को भी आपको एक्सप्लेन कर दूँ। और तो फिलहाल आप ढाल देखेंगे उत्तर, ढाल किस किस ओर है, उत्तर की ओर है, ठीक है। आ, यही कारण है कि यहाँ के जो अधिकांश नदियाँ हैं, ठीक है, अधिकांश नदियाँ हैं, इसको भी लिखेंगे, यही कारण है यहाँ की जो अधिकांश नदियाँ हैं, ठीक है, most of the river connected to Songanga drainage system, perfect है। तो अधिकांश नदियां है सोनगंगा ड्रेनेज सिस्टम का हिस्सा है। अब यहाँ पे अपवाह, अपवाह पे भी हम लोग बात कर लेते हैं, अपवाह तंत्र पे बात कर लेते हैं। ये अपवाह तंत्र से अभी तक मैंने इसके बारे में जिक्र नहीं किया है। ये नदियों वाले पार्ट, नदियों वाले जो हम लोग पाठ करने वाले हैं, उस, उस वाले जो क्लास करने वाले हैं, वहाँ पे बहुत अच्छे से आपको समझाने वाला हूँ अपवाह क्या होता है। ये एक अपवाह क्षेत्र भी होता है, फिर उसके जो, आ, जो उसके मेन रिवर है, फिर उसके सहायक नदियाँ मिलकर एक तंत्र बनाती हैं जो कि मेन रिवर ही लेके सभी के पानी को चला जाता है। और बेसिन के बारे में भी मैंने बता दिया है, ठीक है। तो इस पूरा जो तंत्र बन रहा है वो अपवाह तंत्र ही होता है, और जो पूरा क्षेत्र है वो अपवाह क्षेत्र होता है। और जिस हिसाब से ये मेन रिवर हो गया, ये आपके जो इसके ट्रिब्यूटरी हो जाते हैं, ये जो जिस क्षेत्र से ला रहे हैं वो अपवाह क्षेत्र हो जाता है, और अपवाह प्रतिरूप भी इसे कहा जाता है। आगे हम लोग देखेंगे जब अपवाह तंत्र आएगा, इसके लिए टेंशन करने की, चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ देखेंगे फिलहाल हमने औसत ऊंचाई पे बात कर ली है, ढाल पे मैंने बात कर ली, अधिकांश नदियाँ इसके जो है उत्तर की ओर बहती हैं, आपको पता है सोनगंगा ड्रेनेज। अब आता है कि अपवाह तंत्र, जो पूर्वी बघेलखंड के पठार जो नदियां हैं कौन कौन से अपवाह तंत्र से संबंधित है, समझ रहे हो। तो यहाँ के जो नदियां हैं वो दो अपवाह तंत्र को दर्शाती हैं, फिर दो अपवाह तंत्र से संबंधित है, परफेक्ट है। Eastern Baghelkhand plateau is connected to two drainage system. First रहेगा आपका सोनगंगा, ठीक है, सोनगंगा ड्रेनेज सिस्टम, पहला आपका सोनगंगा ड्रेनेज सिस्टम, और दूसरा रहेगा आपका महानदी, Mahanadi drainage system. Songanga drainage system और महानदी ड्रेनेज सिस्टम, जैसा कि आपको पता है ये आपका सोनगंगा ड्रेनेज सिस्टम इधर से जा रहा है, आपको पता है यहाँ से तो निकलती है वो, ठीक है, इधर से जाती है। फिलहाल के लिए बस डायग्राम को समझिए, लोकेशन को समझिए किस टाइप से हो रहा है। और आपको पता ही है, आप इसको मिटाना पड़ेगा, ठीक है, फिलहाल के मिटा देता हूँ, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो आगे देखेंगे इसमें होता क्या है। मैं इसको थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश करूँ तो यहाँ से आपका जाएगा, परफेक्ट है, महानदी अपवाह तंत्र। ऐसे गुजारेंगे हम लोग, टेंशन नहीं लेंगे, इसके बारे में अच्छे से हम लोग पढ़ेंगे। तो ये जाता है आपका सोनगंगा अपवाह तंत्र, यहाँ से आपका महानदी आ, जा रही है जो कि पूरा अपवाह तंत्र बना रही है, ठीक है। तो मैंने कहा है कि पूर्वी बघेलखंड की जो अधिकांश नदियां हैं, ठीक है, ये दो अपवाह तंत्र से संबंधित है, परफेक्ट है। तो जो इसके कुछ कुछ नदियां, जो ज़्यादा नदियां हैं वो सोनगंगा अपवाह तंत्र का हिस्सा है, और कुछ नदियां जैसे कि हसदेव, ठीक है, जो कैमूर पहाड़ी से निकलेगी वो महानदी में आके मिल रही है, तो वो महानदी अपवाह तंत्र का हिस्सा हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। तो मैंने कहा इस, इस प्रकार मैंने कहा है कि ये दो अपवाह तंत्र से संबंधित है। सोनगंगा अपवाह तंत्र में आप देखेंगे कि most of the river such as Gopad हो गया, बनास एंड आपका रिहंद, ठीक है, are connected to Songanga drainage system, perfect है। तो इसमें कौन कौन से आपका हो जा रहा है, रिहंद, बनास, गोपद, परफेक्ट है। आ, उसके बाद बोल सकते हो a few rivers, a few rivers such as Hasdeo is the part of Mahanadi drainage system. तो कुछ नदियां जैसे कि हसदेव, परफेक्ट है, जैसे कि कौन, हसदेव, ठीक है, ये आपका महानदी ड्रेनेज सिस्टम का हिस्सा है। तो अपवाह तंत्र को एक बार और जो नहीं लिखे होंगे वो अच्छे से लिख लेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। मैंने कहा है कि पूर्वी बघेलखंड के पठार ये जो है दो अपवाह तंत्र से संबंधित है, पहला सोनगंगा अपवाह तंत्र, दूसरा महानदी अपवाह तंत्र। सोनगंगा अपवाह तंत्र हम देखेंगे कि अधिकांश नदियां पूर्वी बघेलखंड पठार की जो अधिकांश नदियां हैं, ठीक है, वो उत्तर की ओर बहती है, इसलिए वो सोनगंगा अपवाह तंत्र के हिस्सा है। कौन कौन से, रिहंद, बनास, गोपद, क्लियर है। उसके बाद देखेंगे कुछ नदियां जो कि आपके दक्षिण में बह के, ठीक है, कुछ नदियां जो है महानदी अपवाह तंत्र का हिस्सा हो जाती है, जैसे हसदेव, परफेक्ट है। तो इस प्रकार पूर्वी बघेलखंड के पठार के बारे में आपने औसत ऊंचाई पे भी बात कर ली है, ढाल पे भी आपने बात कर ली है, साथ ही साथ अपवाह तंत्र पे भी आपने बात कर लिया। अब इसके सेल समूह को देखा जाता है कि इसमें कौन सी रॉक सिस्टम पाई जाती है। मैंने कहा है आपको डेफिनेशन याद करेंगे, प्राकृतिक विभाजन से तात्पर्य क्या है, वहाँ के उच्चावच को भी वो निर्धारित करती है, वहाँ की जलवायु, मिट्टी, वनस्पतियाँ सबकी मैंने जिक्र किया, तो एक एक चीज़ करके देखना ही पड़ेगा। तो आप देखेंगे rock system it means शैल तंत्र, कौन से शैल तंत्र इसमें पाया जाता है। तो आप देखेंगे गोंडवाना, ठीक है, Gondwana rock system is found in this region. तो आपका हो जाएगा गोंडवाना शैल तंत्र यहाँ पाया जाता है, परफेक्ट है। इसके साथ ही साथ हमें मिनरल देखना होता है, खनिज। एक चीज़ आपको यहाँ से ज्ञात होगा, हमने भूगर्भिक संरचना वाली जो आपकी क्लास इसमें गोंडवाना शैल समूह के बारे में पढ़ा है। खनिज जो बनती है वो कोल, ठीक है, ठीक है, या फिर कोल्स, कोयला से जो है परिपूर्ण होती है। परफेक्ट है। तो देखेंगे गोंडवाना शैल तंत्र इससे रिलेटेड तो कोल है, तो आपको ऐसे थोड़ा कॉमन सेंस लगाना है ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। शैल तंत्र गोंडवाना है मतलब कोयला होगा वहाँ पे, खनिज ऐसा। तो शैल तंत्र, तंत्र आपका गोंडवाना हो जाएगा, खनिज में आप लिखेंगे कोल्स। परफेक्ट है। साथ ही आपको देखना है ये तो रहेगा शैल तंत्र और फिर खनिज। इसके बाद देखेंगे सॉइल, सॉइल भी आ गया। देखेंगे आपका रेड येलो, ठीक है, रेड येलो सॉइल, परफेक्ट है। यहाँ से खैर आप देखेंगे रेड येलो है, इसको ना छत्तीसगढ़ में मटासी मिट्टी भी कहा जाता है। तो आप देखेंगे इसमें पूर्वी बघेलखंड पठार के अंतर्गत रेड येलो सॉइल ये पाया जा रहा है, जो कि आपका लाल पीली मिट्टी होगा। इसका जो अब स्थानीय नाम हो जाएगा मटासी, या फिर इसे मटासी नाम से भी जाना जाता है। अब देखेंगे जो लाल और पीली मिट्टी है ये कृषि के लिए उपयुक्त है क्या? परफेक्ट है। हमने तो कहा, हमने तो कह दिया है कि red yellow soil is found in this region, ठीक है, which is also called Matasi soil. Perfect है, ठीक है। ये जो रहेगा ये क्या क्रॉप्स के लिए अप्रोप्रिएट है? तो जी हाँ, ये जो है आपके धान, परफेक्ट है, धान हो जाएगा और मक्का, ये दोनों को आपको अच्छे से याद रखना होगा। परफेक्ट है, it is appropriate for paddy and maize crops. Perfect है। तो ये आपका धान और मक्का के लिए आपका अप्रोप्रिएट है। तो ये आपका कृषि वाला एक छोटा सा टॉपिक हो जाएगा। तो यहाँ तक कि आपने बात कर ली है, मेरे को नहीं लगता इससे बाहर आप पूछेगा। अब इसके एक चीज़ और है, ये मतलब इनिशियल चीज़ है, परफेक्ट है, इनिशियल जो फैक्ट है, यहाँ से बाहर मुझे नहीं लगता और आएगा। एक चीज़ और मैं बता रहा हूँ, इसमें आप देखेंगे उपविभाजन या फिर उसको मेजर विभाजन बोला जाता है, प्रमुख विभाजन बोला जाता है। ये इनिशियल चीज़ है रहने के लिए, अभी ख़त्म नहीं हुई है, अभी तो और हमें करनी है। वो देखेंगे विभाजन, ये अपने आप में एक प्राकृतिक विभाजन है, इसके अंतर्गत प्रमुख विभाजन करके एक टॉपिक है। परफेक्ट, जो टॉपिक बनाते जा रहे हैं प्रमुख विभाजन है। इसको देखेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग है। इसमें दो चीज़ों की बात होती है, एक पहाड़ियाँ, मैंने तो इसके डेफिनेशन में ही आपको मेंशन किया है कि पहाड़ियाँ भी पढ़नी है, उच्चावच की मैंने बात करी है, परफेक्ट है, उसके अंतर्गत ही आती है। पहाड़ियाँ देखना है, इसके साथ ही पठार वाला एक क्षेत्र हो जाएगा, परफेक्ट है। अब इसके आगे बेसिनों पे बात होगी, आपको पता होगा हमने बेसिनों पे चर्चा की है, ठीक है, बेसिन पे चर्चा की है, बेसिन क्या होता है उसको भी देखा है और कौन-कौन से बेसिन होते हैं उनको भी देखा है। तो जो जो आपने पढ़ा है इससे पहले जो क्लास में जो धरातली स्वरूप वाला है, जो जो आपने पढ़ा है उन्हीं को यहाँ पे मेंशन करना है। परफेक्ट है। मैं यहाँ बोल भी सकता हूँ कि मैं पढ़ा दिया हूँ, फिर भी मैं यहाँ बताने की कोशिश करूँगा फिर से एक बार, ताकि नए लोग हैं वो एक बार फिर से पढ़ लें और जो पुराने पढ़ते आ रहे हैं उनको रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो पहाड़ी क्षेत्र के अंतर्गत देखेंगे, आपको पता है चांग भखार ठीक है, देवगढ़ की पहाड़ी। मतलब हम पढ़ रहे हैं छत्तीसगढ़ का प्राकृतिक विभाजन जिसके अंतर्गत है पूर्वी बघेलखंड पठार। अब आपको पता है ये जो यहाँ तक हमने पूर्वी बघेलखंड के पठार लिया है, इसके अंतर्गत जो भी चीज़ आएगा, इवन पहाड़ी, बेसिन्स, आपका जो भी हमने शैल तंत्र देखा है, मिट्टी देखा है, इसके अंतर्गत कृषि किस प्रकार हो रही है, इसकी स्वरूप क्या है, परफेक्ट, सभी को अध्ययन करना है, ठीक है। यही मतलब है इसके प्राकृतिक विभाजन से, परफेक्ट है, मैंने कहा है। तो इसके अंतर्गत देखेंगे पहाड़ी, पहाड़ी के अंतर्गत पहले चांग भखार देवगढ़ की पहाड़ी के बारे में हमें जानना है। दूसरा चीज़ रहेगा आपका कैमूर, इसको एक एक करके अब हमें देखना है। कैमूर पहाड़ी है, परफेक्ट है। तीसरा रहेगा आपका मांझ टोली, इवन ये मांझ टोली है, ठीक है, मांझ टोली। इसके अंतर्गत अब चौथा चीज़ हमें देखना है, वो आपका सोनहट, ठीक है, सोनहट पठार हो जाएगा। और पांचवा चीज़ हमें देखना है जो कि सीता लेखनी हो जाएगा, ठीक, सीता लेखनी। और छठवां चीज़ हमें रामगढ़ की पहाड़ी देखना है। इतनी पहाड़ियों पे डिटेल्स हमें चर्चा करनी है, हालांकि वो एक एक दो दो लाइन ही है, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बेसिन में आप देखेंगे, आपको तो याद ही है मैंने पढ़ाया है आपको रिहंद बेसिन के बारे में, ठीक है, रिहंद बेसिन के बारे में, कन्हार बेसिन के बारे में, मैं भी मैप में भी बताऊंगा, आप इसके लिए चिंता नहीं करेंगे। कन्हार बेसिन के बारे में मैंने बताया है, इसके अतिरिक्त मैंने हसदेव रामपुर के बारे में बताया है, ठीक है। हसदेव रामपुर थोड़ा सा अलग भी हो जाता है क्योंकि ये जो है आपको गोरेला पेंड्रा मरवाही कोरबा में भी विस्तृत है, लेकिन जो हसदेव वाली चीज़ है ये तो ऊपर विस्तृत है, हो सकता है ये भी पूछ दे तो इसको भी आपको छोड़ना नहीं है। तो Rihand basin, Kanhar basin, Hasdeo Rampur basin और सरगुजा बेसिन के बारे में आपको बात करना है। तो इन पे चर्चा करेंगे तो कंप्लीटली एक समझ प्राकृतिक विभाजन के अंतर्गत एक खंड जो कि पूर्वी बघेलखंड के पठार है जो कि यहाँ पे स्थित है, इसके बारे में आपका पूरी समझ हो जाएगा, ठीक है। ये पूर्वी बघेलखंड के पठार। इतनी चीज़ खत्म करने के बाद सिर्फ एक प्राकृतिक प्रदेश पे हम बात कर चुके होंगे। सबसे पहले मैंने कहा है आपका चांग भखार देवगढ़ की पहाड़ी, उस सीक्वेंस को जरूर याद रखेंगे, उसके आधार पे हम चलेंगे। चांग भखार देवगढ़ की पहाड़ी, परफेक्ट है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने कहा है कि यहाँ तक आपका पूर्वी बघेलखंड का पठार है और पूर्वी बघेलखंड के पठार में उप उप विभाजन पर हम आ चुके हैं, परफेक्ट। वहाँ पे हमें पहाड़ियाँ देखनी है और फिर आपका कौन सा बेसिन क्षेत्र देखना है। तो यहाँ पे देखेंगे चांग भखार देवगढ़ की पहाड़ी कहाँ तक है, यहाँ तक क्लियर है। तो आप देखेंगे जैसा कि आपका ये आप देख पा रहे हो, ये आपका चांग भखार देवगढ़ की पहाड़ी, परफेक्ट है, यहाँ तक है। तो कौन कौन से जिले में ये आ रहा है, परफेक्ट है। तो एक रहेगा आपका एमसीबी मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, और एक रहेगा आपका कोरिया और फिर आपका सूरजपुर, क्लियर है। तो इसके इसके बारे में एक एक आपको टॉपिक देखना पड़ेगा। सबसे पहले विस्तार, इसको पहले भी मैंने पढ़ाया है तो थोड़ा सा जल्दी देखने की कोशिश करेंगे ताकि आप जो है पिछले वीडियो देखे हैं तो वहाँ पे आपको समझ में आ चुका है। विस्तार देखेंगे तो it is expanded in MCB परफेक्ट है, MCB, Korea and Surajpur, perfect है। तो ये एमसीबी हो जाएगा, ठीक, और फिर ये कोरिया वाला क्षेत्र हो जा रहा है, और फिर ये आपका, ठीक है, ये सूरजपुर वाला क्षेत्र हो रहा है। परफेक्ट है, क्लियर। तो इस क्षेत्र में आपका चांग भकार देवगढ़ की पहाड़ी स्थित है। जैसे कि आपको पता है इसके पीक के बारे में, ठीक है, it is its highest peak is Deogarh, ठीक है, ठीक है, देवगढ़ इसके सबसे ऊंची चोटी है जिसका हाइट कितने, 1033 मीटर। यहां तक कोई दिक्कत है? यहाँ पे कुछ रिमार्क पे हमने पहले बात करी थी और आपको इसको जानना होगा। जैसा कि आप देख सकते हो चांग भकार देवगढ़ की पहाड़ी है, परफेक्ट है, ये पूर्वी बघेलखंड के पठार, कहाँ तक हमने लिया पूर्वी बघेलखंड पठार, यहाँ से लेके यहाँ तक, परफेक्ट है। ये आपका यहाँ से लेके है पूर्वी बघेलखंड का पठार, eastern baghelkhand plateu, इसका सबसे ऊंचा भाग है। कौन सा है? चांग भकार देवगढ़ की पहाड़ी। It is the highest part of eastern Baghelkhand plateau, perfect है। तो ये सबसे, ठीक है, सबसे ऊंचा भाग है। यहां तक कोई दिक्कत है? नेक्स्ट हमने एक चीज और वहां पे कहा है, आपको यदि याद हो तो, जो चांग भकार देवगढ़ की पहाड़ी है इसके जो उत्तरी भाग है, ठीक है, the north part of Chang Bhakar Deogarh hill, ठीक है, इज हैवी रेनफॉल रीजन। इसका मतलब यह है कि जो चांग भकार देवगढ़ की पहाड़ी की ये उत्तरी भाग है, ये जो आप देख पा रहे हो, परफेक्ट है, ये अधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। मेरी आवाज़ सुन के आप एक एक लाइन को लिखेंगे, मैं पूरा लिखने में थोड़ा सा असमर्थ हूँ भाई, क्योंकि जल्दी पढ़ाना है, ठीक है। अधिक वर्षा वाला क्षेत्र है, परफेक्ट है। तो चांग भकार देवगढ़ की जो उत्तरी हिस्सा है ये अधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। यहाँ तक क्लियर है। एक चीज़ और याद रखेंगे, जो चांग भकार देवगढ़ की पहाड़ी है ये कोयला, परफेक्ट है, कोयला एवं बेरिल, परफेक्ट, या फिर कोयला ही लिखेंगे तो चल जाएगा, इससे परिपूर्ण है, ये खनिज इसमें पाया जाता है। अब देखते हैं दूसरा आपको आपके सीक्वेंस में होगा कैमूर पर्वत, ठीक है। तो ये पहला आपका खत्म हो गया है चांग भकार देवगढ़ की पहाड़ी, जो कि किसके अंतर्गत है, पूर्वी बघेलखंड पठार के अंतर्गत है। आपको याद करते रहना है, उसको देखते रहना है सीक्वेंस में कौन कौन सा है। सेकंड चीज रहेगा आपका कैमूर पर्वत, ठीक है, कैमूर पर्वत which is expanded in MCB and Korea, ये दो चीज में है कैमूर पर्वत, परफेक्ट है। कैमूर पर्वत या फिर कैमूर पहाड़ी, इसके बारे में आप देखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इसका विस्तार कहाँ कहाँ पे है, मैंने कहा है अभी आपको बताया है, इसको आप मिटा दो तो दो जगह में हो जाएगा आपको कैमूर पर्वत, परफेक्ट है। कैमूर पर्वत यहाँ पे हो जाएगा। तो इसका it is expanded in MCB and Korea, तो ये दो जगह में है आपका कैमूर पर्वत, परफेक्ट है। यहाँ तक आप ले सकते हो इसको। तो ये हो जाएगा आपका कैमूर पर्वत। एक चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, वो यह है कि आपने एक नदी सुना है हसदेव, परफेक्ट है, Hasdeo, Hasdeo river origins from Kaimur mountain या फिर कैमूर हिल आप बोल सकते हो। तो हसदेव जो है, हसदेव नदी का उद्गम इसी कैमूर पर्वत से हुआ है, ठीक है। And it is the part of Vindhyachal mountain. ये कैमूर पर्वत जो है ये विंध्याचल, ठीक है, ये विंध्याचल पर्वत का हिस्सा है, इसको आपको देखना होगा। तो ये तीन चीज़ों पे आप बात करेंगे, किस पे? कैमूर पर्वत पे। एक भी चीज़ नहीं छोड़ेंगे। मैं थोड़ा जल्दी लिख रहा हूँ, कम लिख रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इतना लिखूंगा तो फिर वीडियो अनावश्यक लंबी हो सकती है। तीसरी चीज़ देखेंगे, कैमूर पर्वत के बाद आपने एक देखा होगा जहाँ पे मैंने एक चार्ट बनाया है, मांझटोली की पहाड़ी। मांझटोली की पहाड़ी में देखेंगे, ठीक है, मांझटोली की पहाड़ी ये स्पेशली एक जगह पे, एक तहसील पे विस्तृत है। It is expanded in specially Bharatpur tehsil. कौन सा कहा मैंने? ठीक है, भरतपुर तहसील, ठीक है। ये कहाँ पे स्थित है? मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर जिला में। परफेक्ट है। कहाँ पे इसका विस्तार है? भरतपुर तहसील में है। मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर जिला के अंतर्गत यह है। अब इसमें नदी देखेंगे जो कि आपका बनास नदी है, ठीक है। मांझटोली से बनास, बनास रिवर, ठीक है, ओरिजिन्स फ्रॉम मांझटोली हिल, ठीक है। तो बनास नदी का उद्गम इस पहाड़ी से हुआ है। नेक्स्ट हम चलते हैं, ये तो रहा आपका मांझटोली। इसके आगे आपने देखा होगा जो कि आपका सोनहट पठार है, परफेक्ट है। कौन सा है आपका? सोनहट पठार। क्योंकि छोटी छोटी चीज़ आपको करते जाना है, इसके बारे में पहले हमने कुछ कुछ चीज़ों को देख लिया था। मांझटोली लिख रहा हूँ, ये आपका सोनहट पठार है, परफेक्ट। सोनहट पठार आपने एक चीज़ देखा होगा, इससे पहले भी हमने जिक्र किया है कि जो आपका आईएसटी रेखा है, परफेक्ट है, आईएसटी रेखा है और बीच से कर्क रेखा हमने गुजारी थी पिछली क्लास में, आपने देखा होगा क्योंकि देखते आ रहे होंगे। तो वहाँ हमने एक चीज़ का जिक्र किया था कि दोनों एक दूसरे को कोरिया जिले के सोनहट में प्रतिच्छेद करते हैं। तो सोनहट पठार कहाँ पे विस्तार होगा, आप इजीली बता सकते हो कि सोनहट पठार सिर्फ कोरिया में, ठीक है, सिर्फ जो है कोरिया में इसका विस्तार है, ठीक, इसका विस्तार हो जाएगा इस प्रकार, ओनली कोरिया। परफेक्ट है यहाँ तक। अब देखेंगे एक नदी है गोपद। हमने कहा है कि गोपद, बनास और रिहंद, ये तीन ऐसी नदियां हैं जो कि सोनगंगा ड्रेनेज सिस्टम में जा रही है। किस क्षेत्र से जा रही है? पूर्वी बघेलखंड पठार के क्षेत्र से। तो गोपद नदी जो है, गोपद जो रिवर है, origins from Sonhat plateau, perfect है। तो ये जो है सोनहट पठार से इसका उद्गम हुआ है। यहाँ तक कोई दिक्कत। नेक्स्ट हम चलते हैं सीता लेखनी। सीता लेखनी के बारे में आपने सुना होगा कि सीता लेखनी की जो पहाड़ी है ये सूरजपुर में स्थित है। हमने पहाड़ी वाले चैप्टर में भी जहाँ तक इसको हमने कवर किया था, सीता लेखनी, ठीक, सीता लेखनी की जो पहाड़ी है ये सूरजपुर में इसका विस्तार है, ठीक है, विस्तृत है, एक्सपेंडेड इन सूरजपुर। यहाँ तक कोई दिक्कत। एक चीज और देखेंगे, रामगढ़ की पहाड़ी, परफेक्ट है, रामगढ़ की पहाड़ी। रामगढ़ की पहाड़ी के बारे में देखेंगे। इसके इसके बाद हम लोग बेसिन पढ़ना ना, बेसिन जहाँ तक आ, उसका लोकेशन मैं बताऊंगा, उसको एकदम डिटेल्स नहीं पढ़ेंगे, पहले हमने पढ़ चुका है, ठीक है। रामगढ़ की पहाड़ी आप देखेंगे, रामगढ़ की पहाड़ी सरगुजा में स्थित है। It is expanded in Surguja, perfect है, it is expanded in Surguja. उसके बाद देखेंगे इसमें एक इंपॉर्टेंट गुफा है, परफेक्ट है, एक नहीं बहुत सारी गुफाएं हैं। तो इसके अंतर्गत सीता आ, सीता बेंगरा है, लक्ष्मण बेंगरा है, और आपको एक एक करके लिख, लिख सकते हैं इसको। इसके अंतर्गत सीता बेंगरा, लक्ष्मण बेंगरा हो जाएगा, जोगी मारा हो जाएगा, परफेक्ट है, सीता बेंगरा, लक्ष्मण बेंगरा, जोगी मारा, हाथी खो हो जाएगा, परफेक्ट, तो हाथी खो हो जाएगा। एक आपका रावण दरवाज़ा, ठीक है, etcetera caves are found in this hills, perfect है। तो इस क्षेत्र के अंतर्गत इतनी जो आपकी गुफाएं पाई जाती हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सरगुजा में विस्तृत है। तो ये तरह पहाड़ियों के बारे में, सीता लेखनी के बारे में एक चीज़ मिलता है कि सूरजपुर में है। इसके बारे में एक फैक्ट और है कि यहाँ पे जो है लक्ष्मण जी ने माता सीता को अक्षरों का ज्ञान कराया था ऐसा, लेकिन वो अलग विषय हो जाता है, geography में इतना पर्याप्त है। अब हम बेसिनों पे चर्चा करेंगे कि कौन कौन से बेसिन्स यहाँ पे पाए जाते हैं, परफेक्ट। तो यहाँ पे सबसे पहले एक बार देखने की कोशिश कीजिए, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया है बेसिन के बारे में, इसी मैप में अच्छे से आपको पहले मैंने समझाया है। तो आपने देखा होगा हमने यहाँ पे लिया था आपका कौन सा बेसिन लिया था, रिहंद बेसिन, परफेक्ट है। यहाँ पे हमने जो ऐसा निकला वाला भाग है, यहाँ पे हमने लिया था आपका कन्हार बेसिन, परफेक्ट है। और हमने कहा था जो सरगुजा बेसिन है, ठीक है, वो कहाँ पे विस्तृत था, अपने मेन लैंड पे था, कोई दिक्कत, ठीक है। और हसदेव रामपुर वाला बेसिन तो थोड़ा सा अलग था कि इसमें नीचे वाला भी क्षेत्र आ जाता है यहाँ तक, परफेक्ट है। यहाँ तक की चीज़ क्लियर है। तो बेसिन में हमने चार बेसिन को देखना है। एक आपका रिहंद बेसिन हो जाएगा, इसको एक्सप्लेन करते ही चलेंगे। तो पहला आपका हो जाएगा रिहंद बेसिन, ठीक, रिहंद बेसिन, इसको पता है Rihand basin is expanded in Wadrafnagar of Balrampur, ठीक है। तो ये वाड्रफ नगर में था और कन्हार बेसिन जो है आपका ये भी बलरामपुर में ही है, परफेक्ट है। एक चीज़ तो ये आप, आप याद रखेंगे, ये दोनों बेसिन बलरामपुर में है, एक वाड्रफ नगर में विस्तार है और एक का रामानुजगंज तहसील में, ठीक है, ये दोनों तहसील हैं। तो आपको देखना होगा रिहंद बेसिन, इसका विस्तार मैंने कहा है वाड्रफ नगर, परफेक्ट है, Wadrafnagar Balrampur, it is expanded in Wadrafnagar tehsil of Balrampur district. Second चीज रहेगा रिहंद बेसिन के बारे में कि इसे सिंगलौरी, ठीक है, सिंगरौली बेसिन भी कहते हैं। क्यों कहते हैं, वो मध्य प्रदेश वाला से ही ये संबंधित है। तो आप देखेंगे वाड्रफ नगर विस्तार है, सिंगरौली, आ, इसको सिंगरौली बेसिन भी कहा जाता है। इसके आगे दो तीन चीज़ यहाँ पे और है जिसे आपको देखना होगा। ये रिहंद का उद्गम फिर बताया जाता है, सरगुजा की छुरी मतरिंगा से हुआ है, which is the life line of Surguja. और कुछ कुछ और है जो कि आपको पहले वाले क्लास में मैंने बता दिया, शॉर्ट में थोड़ा सा कर रहा हूँ। दूसरा चीज़ देखेंगे रिहंद के बाद कन्हार बेसिन, ठीक है, कन्हार बेसिन। कन्हार बेसिन भी देखेंगे, इसका एक्सटेंशन है आपका, ये वाड्रफ नगर हो जाता है, तो ये वो हो जाएगा आपका रामानुजगंज। परफेक्ट है, रामानुजगंज में है। और ये भी आपका कौन सा डिस्ट्रिक्ट हो जाएगा, बलरामपुर। परफेक्ट है। तो कन्हार बेसिन का विस्तार रामानुजगंज में है, परफेक्ट है, और इसका जो आपका जिला हो जाएगा बलरामपुर। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, तो रिहंद बेसिन है, ठीक है, इसका उद्गम तो छुरी मतरिंगा पहाड़ी सरगुजा से हो रहा है, लेकिन इसका बेसिन यहाँ पे क्यों बन रहा है, ठीक है, क्योंकि यहीं से जो है अपने पानी को ले जाके जा रहा है। इसके बारे में भी मैंने बताया कि बेसिन क्या होती है, ठीक है। तो बेसिन में एक मेन रिवर होता है जहाँ से अपनी सहायक नदी के सभी पानियों को लेके जिस भाग से वो चला जाता है उसे बेसिन कहा जाता है। ये आपके घर के बेसिन से भी इसको मैंने समझाया है, ठीक है। तो बेसिन मुझे लगता है आपको समझ आ रहा होगा। अब देखेंगे रामानुजगंज बलरामपुर तहसील में है, परफेक्ट है, कौन सा, कन्हार बेसिन। और इसके बारे में एक और देखेंगे, कन्हार बेसिन का निर्माण कन्हार नदी, ठीक है, इसका मुख्य नदी भी लिखना है, जैसे रिहंद बस बेसिन का इसके नाम से ही पता चल रहा है, रिहंद बेसिन का निर्माण जो है रिहंद नदी और उसके सहायक नदी से हुआ है। उसी प्रकार कन्हार बेसिन का निर्माण जो है कन्हार एवं उसके सहायक नदी से हुआ है। This basin has been formed by Kanhar and its tributaries and Rihand basin has been formed Rihand by Rihand and its tributaries, ठीक है। और ये राज्य के उत्तर भाग में है और ये उत्तर पूर्व में, इसको भी एक लाइन लिख सकते हो, राज्य के उत्तर भाग में स्थित है, ठीक है। It is situated और located to the south north part of Chhattisgarh and Kanhar basin is situated और located to the north east part of Chhattisgarh. Perfect है। तो ये जो है आपका उत्तर पूर्व में स्थित है। इतना पर्याप्त है। कुछ कुछ चीज़ें हमने और देखा और देखा था वो जो कि आपको पिछले क्लास में जाके आप देख सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं, एक आध लाइन है। इसके आगे हम देखते हैं तो एक बेसिन आता है सरगुजा बेसिन, तीसरा नंबर पर रहेगा आपका सरगुजा बेसिन। दो बेसिन पे अभी और चर्चा करना है, हसदेव रामपुर हो जाएगा, सरगुजा हो जाएगा, फिर आपका एक प्राकृतिक प्रदेश अब खत्म होगा। तो तीसरे नंबर पर रहेगा आपका, देखते जाएंगे सरगुजा बेसिन। सरगुजा बेसिन जो है, Surguja basin is expanded in mainland of Surguja. ये सिर्फ सरगुजा में ही इसका विस्तार है, ठीक है, सरगुजा में ही इसका विस्तार है। इसके बारे में एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ एक पहाड़ी है छुरी मतरिंगा, ठीक है, छुरी मतरिंगा, क्लियर, छुरी मतरिंगा, यहाँ से रिहंद नदी का उद्गम हुआ है, ठीक है। Rihand river is Rihand Rihand river origins from Chhuri Matringa hills of Surguja which is the life line of Surguja, यानी कि ये जो रिहंद है सरगुजा का, ठीक है, जीवन रेखा है। तो ये तो रहा आपका सरगुजा बेसिन के बारे में, ठीक है। अब एक चीज और मिलता है जो कि हसदेव रामपुर बेसिन है, ठीक, हसदेव रामपुर बेसिन है जो कि आपका चौथा नंबर का रहेगा। हसदेव रामपुर बेसिन जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर वाला हो जाता है, कोरिया आ जाता है, इसके अंतर्गत जीपीएम आ जाता है और कोरबा आ जाता है। परफेक्ट है, कोरबा भी आ जाता है, जीपीएम आ जाता है, थोड़ी सी बिलासपुर आती है लेकिन उसको खैर अभी के लिए आप स्किप कर सकते हो। आपको मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर है, कोरिया भी ये टच कर लेता है। तो इन जगहों पे कौन सा फैला हुआ है, हसदेव रामपुर बेसिन। तो इतनी चीज़ों पे डिस्कस करने के बाद सिर्फ आपने प्राकृतिक विभाजन के अंतर्गत सिर्फ एक चीज़ पे डिस्कस किया है जो कि है आपका पूर्वी बघेलखंड का पठार, which is the part of Baghelkhand plateau of Madhya Pradesh. और आपने देखा है ये जो आपका इसकी स्थिति है, ठीक है, it is located to the north part of Chhattisgarh. तो अब तक आपने एक ही चीज़ पे बात करी है जो कि पूर्वी बघेलखंड का पठार है।